नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल मास्टर जी पे तो दोस्तों आज की ये वीडियो है हमारे इस चैनल पर चलाई जा रहे Q&A सीरिस की दसमी वीडियो जिसमें आज मैं शामिल करने वाला हूँ आप लोगों के उन सवालों को जो सवाल आप लोगोंने आज से लगवग 1-2 महीने पहले पूछे थे और किनी वजहों से मैं इनके जवाब अब तक आप लोगों को नहीं दे पाया था तो मैं आशा करूँगा कि आज की इस वीडियो में आप लोगों के सवालों के जवाब भी आपको मिल जाएंगे तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं आज के सवालों का सिलसिला तो आज का जो सबसे पहला सवाल है वो हम से किया है मनोज मिश्राजी ने और ये लिखते है वाट इस दा वैलू आफ रानी गाइदेने लिव फाई रूपीस कमेमरेटिव कौईन तो जहां तक अभी मेरी जानकारी है तो ये सिक्के अभी सिर्फ प्रूफ और यूएंसी सेट और हैदराबाद मिंट के सिंगल कौईन सेट में ही आए है और हैदराबाद मिंट की तरफ से इस एक सिंगल कौईन सेट की कीमत रखी गई थी 333 रुपए जिसको की आप SPM CIL की वेबसाइट से बुक कर सकते थे लेकिन अगर आप इस सेट को किसी कलेक्टर या डीलर से खरीदेंगे तो इसकी मार्केट वैल्यू चल रही है लगबग 500 रुपए से 600 रुपए के बीच में और जैसे इस तरह के कॉमन सर्कूलेशन के सिक्के भी बाजार में आते हैं उनकी जानकारी से जुड़ी ही वीडियो भी आप लोगों को जल्द इस चैनल पर मिल जाएंगी अगला सवाल हम से किया है मुहमद आशिक ने ये लिखते हैं मेरे पास है East India Company का हाफ आना 1835 का इसकी कीमत क्या है तो इस तरह के 1835 के हाफ आना के सिक्कों की कीमत की बात करें तो इनकी कीमतें डिपेंड करती हैं इनकी कंडिशन और इनकी मिंट्स पर यानि कि इन में बॉंबे और कैलकटा मिंट के सिकों की UNC कंडिशन में कीमत जा सकती है तीन से लेके 5000 रुपे के बीच में वहीं 1835 के इन हाफ आना में मदरास मिंट के सिक्के भी आते हैं जो कि बॉंबे और कैलकटा मिंट के सिकों से ज्यादा महंगे बिखते हैं और उसकी कीमत जा सकती है लगबख 10-15,000 रुपे के बीच में तो इन सिको की मिंट्स को हम कैसे पहचान सकते हैं इसके लिए इन सिको पर जेल्दी में अलग से एक dedicated वीडियो बना दूँगा जिसमें इन सिकों से जुड़ी ही और भी ज्यादा जानकारियां आप लोगों को मिल जाएंगी तो यहाँ पर बलजिंदर सिंग राजु जी ने लिखा है कि सर मेरे पास 25 पैसे कोई एशियन गेम्स 1982 का सिक्का है इसकी कीमत क्या होगी तो 25 पैसे के अब तका सभी commemorative coins पर मैंने पहले से ही एक dedicated वीडियो बनाई हुई है जिसका link मैं आपको उपर आई बटन में दे रहा हूँ तो आप इस वीडियो को देखकर 25 पैसे के इन सभी commemorative coins की कीमत जान सकते हैं तो अगला comment आया है हमारे पास माशीतला जी का और इन्होंने हमारी पिछली QN वीडियो की काफी तारीफ की है और लिखा है बहुत बढ़िया वीडियो थी काफी कुछ सीखने और समझने को मिलता है मेरा सवाल यह है कि कोई coin आगे और पीछे से एक दिशा में ना छपा हो तो उसकी कीमत क्या हो सकती है example के तोर पर इन्होंने लिखा है कि एक, दो या पाँच कोई भी सिक्का हो तो इस तरह का error जिसमें सिक्के पर सिर्फ एक ही तरफ छपाई होती है इस तरह के error coins को लाख ही कहा जाता है और ये error आपको coin के reverse या upwards दोनों ही side में देखने को मिल सकता है तो इस तरह के error coins काफी rare माने जाते हैं और अगर आपके पास इस error के साथ कोई नया coin भी है तो भी उसकी कीमत अच्छी condition में लगबग 3-5,000 रुपे तक जा सकती है वहीं अगर ऐसा error coin आपको पुराने issues में मिल जाता है तो उसकी कीमते हजारों और लाखों तक में भी जा सकती है तो अगला सवाला आया है पायल के ठाकुर जी का और इन्हों ने लिखा है Sir Good Morning मेरे पास 1994 का Montexing आलू आलिया का packet है इस packet की कीमत क्या होगी तो इस तरह की एक रुपे के Montexing आलू आलिया जी के नोटों पर एक dedicated वीडियो में ने पहले सही बनाई हुई है जिसका लिंक आपको अभी उपर आई बेटन में मिल जाएगा तो इस वीडियो में आपको मिल जाएगी एक रुपे के सभी Montexing आलू आलिया जी के signature वाले नोटों की सही जानकारी तो तजनीन सुल्ताना जी ने पूछा है Queen Victoria 2 आना 1843 Silver Coin की क्या value है तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं की 1843 में 2 आना के कोई भी सिके जारी नहीं हुए थे और जो सिके असल में आये थे उन पर year था 1841 और इनमें भी आती है दो अलग-अलग varieties एक होती है Continuous Legend जिसमें यहाँ पर Queen Victoria एक साथ लिखा होता है और दूसरी होती है Divided Legend और इसमें Queen और Victoria के बीच में गैप होता है और यह सभी सिके बनाये गए थे उस समय Bombay, Calcutta और Madras की Minto से जिनकी कीमतें आज के समय में Fine Condition में शुरू होती है 500 रुपए से और UNC Condition में जाती हैं लगबग 7,000 रुपए तक अगला सवाल हमसे किया है जैदीब शिंदे जी ने और इन्हों ने लिखा है मेरे पास एक रुपए का मच्छी उद्धोग वाला Coin है इसकी Market Value क्या है तो जैदीब जी मैं आपको बता दू कि मच्छी उद्धोग यानिकी Fisheries की थीम पर 1983 में इस तरह के 20 पैसे, 50 पैसे और 100 रुपए के सिक्के आए थे जिसमें से ये 100 रुपए का सिक्का आप लोगों को देखने को मिल सकता है सिर्फ Proof और UNC Sets में जबकि ये 20 पैसे और 50 पैसे के सिक्के Common Circulation में भी आए थे लेकिन इस तरह के जिस एक रुपए के सिक्के की आ नहीं है, तो नीलांबर बारिक जी जानना चाहते है, 1911, 1921 और 1922 के 1 रुपी जॉर्ज फिफ्ट सिल्वर क्वाइन्स की कीमत, तो 1911, 1921 और 1922 के तीनों सिक्के Rare की कैटेगरी में आते हैं, और 1911 से लेके 1936 के सभी एक रुपए के सिक्कों की कीमत, मैंने अपनी इस वाली वीडियो में आप सभी को बताई हुई है, तो अगर आप सभी ने अभी तक ये वाली वीडियो भी नहीं देखी है, तो इस वीडियो को देखकर आप लोग एक रुपए के 1911 से लेके 1936 तक के सभी सिक्कों की कीमत जान सकते हैं, तो बदारिया ब्रदर्स जानना चाहते हैं 1890 के 2 आना के सिक्क्य की क्या कीमत होगी, तो बात करें विक्टोरिया एंपेरेस के 1890 के इस 2 आना के सिक्क्य की कीमत की, तो चानदी के इस सिक्क्य की कीमत शुरू होती है five condition में 400 रुपए से और उन सी कंडीशन में ये कीमत जाती है लगभा 1500 रुपए तक तो अगला सवाल की सुमोन बिटने और यह जानना चाहते है Commonwealth Parliamentary Conference 1991 के 1 रुपे के सिक्के की कीमत तो 1991 का एक रुपे का यह commemorative को जारी किया गया था सिर्फ Bombay Mint से और इस सिक्के की कीमत जाती है 5 रुपे से लेके 25 रुपे के बीच में जो कि आपके सिक्के की condition पे डिपेंड करेगी तो अगला सवा हमारे पास आया है सुनीत सिंग जी का और इन्होंने लिखा है I have 1981 रुपी note signed by Dr. Manmohan Singh as finance secretary How much is it worth और लगभग यही सवाल हम से किया है साइद जी ने जिसमें इन्होंने लिखा है Sir मेरे पास Manmohan Singh के signature वाला एक रुपे के नोट का बंडल है इसकी क्या कीमत होगी तो आप specific note या सिक्के की जानकारी पाना चाहते हैं तो आप उसको simply YouTube पर सर्च कर सकते हैं जैसे कि माल लीजे कि आपको जाननी है इस तरह की एक रुपे के Dr. Manmohan Singh जी के signature वाले नोटों की कीमत तो simply आप लोग यहां पर सर्च कीजिए 1 रुपी note signed by Manmohan Singh value और इसके साथ अगर इसम हुआ दिख रहा है तो यहां पर मैंने और एक रुपे के Dr. Manmohan Singh जी के signature वाले नोटों की कीमत बताई हुई है साथ इस वीडियो में मैंने कुछ ऐसे नोटों की भी जानकारी दी है जिनकी कीमत 120,000 रुपे तक भी जाती है और इसी के साथ इस वीडियो का लिक में उपर आ lif activity के तौर पर बता दू कि 1954 का यह सिक्का आज से लगबच 10 साल पहले यानि कि 2010 के आसाथ यॉएंसी कडिशन में बिक्ता था लगबच 2,000 रुपे के आसपास और आज यानि कि 2019 में भी इसकी UNC कंडिशन में कीमत है लगबग 1500 रुपे से 2000 रुपे के बीच में, यानि कि इस 10 साल में इसकी कीमत में ज्यादा कोई फर्क नहीं आया है, और कीमतों को बढ़ने में सालों भी लग सकते हैं, क्योंकि कभी कभी कुछ collectors के पास से इस तरह के सिकों के बड़े बड़े lot निकल के आ जाते हैं, जिनको उन्होंने काफी सालों तक संभाल के रखा हुआ होता है, तो ऐसा होने यानि कि supply बढ़ने के साथ demand भी कम हो जाती है, जिसकी वज़े से कीमते कभी कभी घट भी जाती है, तो यहाँ पर रफी मुहमबद ने लिखा है भाई मेरे पास year 2000 का 5 रुपए का error coin है, mint है MMD और ये सिक्का 2 o'clock पर rotate हो रहा है, तो इस सिक्के की value कितनी हो सकती है, तो सन 2000 में बना 5 रुपए का ये सिक्का जिस पर इस तरह का mint mark होता है, ये सिक्का होता है Moscow Mint का, तो अगर नॉर्मल सिक्के की बात करें तो ये सिक्का ये common सिक्का ही है, जिसकी UNC कंडिशन में कीमत 20 रुपए तक जाती है, लेकिन 2 o'clock error की वज़े से इसकी कीमत 50-100 रुपए तक भी जा सकती है, तो यहाँ पर Rocking Base ने लिखा है कि मेरे पास 1 मोहर का एक और 2 मोहर के 3 1835 के East India Company के क्वाइन है, इनकी price क्या होगी, तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अपनी इस पिछली Q&A वीडियो में भी बताया था, कि 1835 का दो मोहर का ऐसा एक सिक्का जिसका वज़न होता है लगबग 23 ग्राम और ये बना होता है गोल्ड से, तो ऐसे 2 मोहर के एक सिक्के की UNC कंडिशन में कीमत जाती है लगबग 15 लाक रुपए, तो इस तरह के 3 सिक्कों की कीमत होगी 45 लाक, वहीं 1835 का एक मोहर का सिक्का जिसका वज़न होता है 11.66 ग्राम, तो इस एक मोहर के सिक्के की UNC कंडिशन में कीमत जाती है लगबग 6 लाख रुपए के आसपास तो आपके इन 4 सिक्कों की कीमत लगबग 50 लाख तक जा सकती है लेकिन अगर आपके पास ये सिक्के हैं तो आप इनकी जाज भी ज़रू करवा लें क्योंकि इस तरह के काफी सरे रेप्लिका यानि की फेक या फैंसी सिक्के भी बाजार में बिखते हैं जो कि आपको 200 रुपए से 1000 रुपए के बीच में भी मिल सकते हैं तो यहां पर भाल चंदर शर्मा जी ने लिखा है नमस्कार स्टार रेर नोट बिखते भी हैं या नहीं मैं 10 अगस्त को एहमदाबाद एक्जिवेशन में गया था मगर इनको कोई नहीं लेता सर तो नमस्कार शर्मा जी जैसा कि आपने अपने कमेंट में ही लिखा कि रेर स्टार नोट तो रेर स्टार नोट में काफी सारे नोट आते हैं जैसे कि एक्जामपल के तोर पर 2008 का ये 99A प्रिफिक्स का नोट जो की UNC कंडिशन में निलाम किया गया था 4,25,000 रुपे की कीमत में लेकिन ये कीमते भी इसकी कंडिशन पर ही डिपेंड करती हैं मान लीजे कि यही सेम नोट आपके पास कम अच्छी कंडिशन में होता तो हो सकता था कि यही नोट 1,00,000 में ही बिकता और यहाँ पर मैं आप सभी को बता दू कि हर एक स्टार नोट रेर नहीं होता है कुछ ही ऐसे स्टार नोट है जिनकी कीमत लाखों तक में जाती है और बाकी आते हैं कुछ ऐसे स्केर नोट जिनकी कीमतें 1000 ये 10,000 तक भी चली जाती हैं लेकिन ज्यादा तर स्टार नोट कॉमन ही होते हैं जिनकी कीमतें उनकी फेस वैल्यू से लगबग 5-10 रुपह ही उपर आप लोगों को मिल सकती हैं तो जरूरी नहीं है कि हर एक स्टार नोट आपका एक्जिविशन में बिक ही जाएगा लेकिन हाँ अगर कोई रेर स्टार नोट है और आप उसे जैनुएन प्राइज में बेच रहे हैं और उसकी कंडिशन भी UNC है तो आपके ऐसे UNC कंडिशन के नोट ज़रूर भी कहेंगे क्योंकि एक्जिविशन में ज्यादा तर कलेक्टर सिर्फ UNC कंडिशन के नोट का ही कलेक्शन करना पसंद करते हैं तो मैं आशाय करता हूँ कि आज की इस वीडियो से आप लोगों के ज्यादे से ज्यादा सवालों के जवाब आप लोगों को मिल गए होंगे लेकिन फिर भी अगर आपके मन में सिक्क्यार नोटों से जड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो उस सवाल को आप नीचे कमेंट बॉक्स में हैस्टेग मास्टर जी लगा कर मुझसे पूछ सकते हैं और इसके साथ ही अगर आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर भी नहीं किया है तो आप लोग इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी ज़रू शेयर करें झाल झाल